Hello students, in this video we will discuss about the principle of animal cell culture in virology. इसमें हम जो है हमारा जो टॉपिक है basically principle of animal cell culture in virology में इसके अंतर्गत हम अध्ययन करेंगे। तो इसमें कई प्रकार के मेथड होते हैं किसी वायरस को कल्टीवेट करने के लिए, जैसे कि animal inoculation, inoculation of embryonated eggs और cell culture. तो आइए सबसे पहले ये दोनों पॉइंट को एनिमल इनोकुलेशन, एनिमल इनोकुलेशन और इनोकुलेशन ऑफ एम्ब्रायोनेटेड एग को पहले रफली देख लेते हैं। एनिमल इनोकुलेशन के बारे में मैं ब्रीफ जानकारी दूंगा, जितनी जानकारी दूंगा उसको आप जैसे मेरी वॉइस होगी वैसे ही हिंदी में आप इसको लिख लेंगे। और इनोकुलेशन ऑफ एम्ब्रायोनेटेड एग के बारे में मैंने ऑलरेडी एक वीडियो बना दी है यूट्यूब पे, आप लोग उसको उसमें देख लेंगे। ओके, तो आइए देखते हैं सबसे पहले एनिमल इनोकुलेशन के बारे में। इस शताब्दी की शुरुआत में पहले मनुष्यों में ही वायरस को इनोकुलेट किया जाता था। पहले जो है वायरस को इनोकुलेट करने के लिए क्या किया जाता था, ह्यूमन वॉलंटियर्स का ही उपयोग किया जाता था। उसमें जो है वॉलंटियर्स के रूप में जो है हम ह्यूमन को ही ट्रायल करते थे। और कुछ दशक के पहले की बात है, आ, ये एनिमल का उपयोग हम वायरस के इनोकुलेशन के लिए अब करते हैं। जनरली एनिमल के लिए जो एनिमल जो वायरस के इनोकुलेशन के लिए जिस एनिमल का उपयोग करते हैं उसमें जो है मुख्य रूप से आप देख सकते हैं मंकी है, रेबिट्स है, है ना, गिनिया पिग है और रेट्स है, हैमस्टर है और माइस है। जितने जानवरों के नाम मैंने लिए हैं उसके सारे चित्र आपको स्क्रीन पर दिख रहे होंगे। इन जानवरों के हम इन जानवरों में हम जो है इंट्रापेरिटोनियल यानी कि एब्डोमेन की जो बाहरी लेयर होती है वहाँ पर पेरिटोनियम में सबक्यूटेनियसली त्वचा के नीचे और इंट्राडर्मल हम इस वायरस को इनोकुलेट करते थे और उसके रिएक्शन को हम इस सभी जानवरों में देखते थे। तथा यह रूट वायरस के प्रकार पर निर्भर करता था, यानी कि जिस प्रकार का वायरस है उसी प्रकार से इनोकुलेट इन सभी एनिमल्स में किया जाता था। एनिमल के हैंडलिंग में और इनोकुलेशन में विशेष योग्यता की आवश्यकता होती है। इस बात का बहुत ज़्यादा ख्याल रखा जाता है जब हम एनिमल का उपयोग करते हैं किसी वायरस के कल्टीवेशन में। एनिमल में वायरस इनोकुलेशन के अलावा हम एनिमल में वायरस से होने वाले जो पैथोजेनेसिस है, इम्यून रिस्पॉन्स है, एपिडेमियोलॉजी है, ऑन्कोजेनेसिस का भी हम अध्ययन करते हैं।
इन एनिमल में वायरस का इफ़ेक्ट दिखाई देता है किसी लीजन के रूप में, जैसे कि हम जब इन एनिमल्स में किसी वायरस को इनोकुलेट करते हैं तो किसी ख़ास तरह के लीजन उनमें दिखाई देते हैं, आ, कोई ख़ास तरह की डिजीज़ दिखाई देती है या फिर इन एनिमल की डेथ हो जाती है। फिर उसके बाद हम उसका एग्जामिन करते हैं कि आखिर इस वायरस से इन एनिमल्स पर क्या-क्या असर पड़ा। तो ये था हमारा जो है आ, पहला एनिमल इनोकुलेशन, जो कि हमने अभी पढ़ा एनिमल इनोकुलेशन। उसके बाद देखते हैं, आइए देखते हैं हम इनोकुलेशन ऑफ एम्ब्रायोनेटेड एग्स के बारे में। ये देखिए, इसका वीडियो मैं ऑलरेडी यूट्यूब में डाल चुका हूँ। इसमें पूरी प्रोसीजर में, इसमें हम जो है किसी ऐसे एग का इस्तेमाल करते हैं जिसको तकरीबन 11 से 12 दिन हो चुके हैं, उसमें एम्ब्रायो, एम्ब्रायो का जो है डेवलपमेंट हो चुका है और उसमें step by step candling, drilling and edge cell inoculation. Inoculation हम कई तरीक़ों से कर सकते हैं, इंट्रा एम्नियोटिक इनोकुलेशन कर सकते हैं, इंट्रा एलेंटोनिक इनोकुलेशन कर सकते हैं, yolk sac inoculation, yolk sac inoculation कर सकते हैं और कैरियो एलेंटोइक मेम्ब्रेन में इनोकुलेशन कर सकते हैं, फिर हार्वेस्टिंग द फ्लूइड्स। हम इन सभी चीज़ों को करते हैं। इन सब सारी चीज़ के ब्रीफ आप लोग को वीडियो में मिल जाएंगे। तो ये था steps for cultivation of virus in egg. उसके बाद बेसिकली हम आज बात करेंगे cell culture के बारे में। यही है हमारा जो टॉपिक है जो आप लोग के सिलेबस में है, principle of animal cell culture in virology. तो आइए देखते हैं ये cell culture के अंतर्गत हम क्या-क्या करते हैं, क्या होता है इसमें। जो यह जो है वृहद रूप से या वाइडली यूज़ की जाने वाली एक टेक्निक होती है जिसमें वायरस को ग्रो कराया जाता है सेल में, है ना। जैसे कि हम जानते हैं कि ये वायरस जो है इंट्रासेलुलर पैरासाइट होता है। जैसे कि ख़ासतौर से अगर बैक्टीरिया को देखें तो बैक्टीरिया जो है किसी भी और साधारण मीडियम में, कल्चर मीडियम में ग्रो कर जाता है, उसको लिविंग ऑर्गेनिज्म की कोई ज़रूरत नहीं पड़ती। लेकिन हाँ, वायरस की जहाँ पर बात करते हैं तो वायरस को रिप्लिकेट होने के लिए किसी होस्ट सेल की ज़रूरत पड़ती है। तो हम इस वायरस को सेल मुहैया कराते हैं, किसी डोनर एनिमल के सेल का ही उपयोग करते हैं उस वायरस, वायरस को कल्टीवेट करने के लिए, उस वायरस की खेती करने के लिए। इसमें हम सबसे पहले क्या करते हैं, टिश्यू लेते हैं, उसको छोटे-छोटे, जैसे कि यहाँ पर आपको एक एनिमल का चित्र दिखाई दे रहा है, यहाँ पर आप माउस को देख सकते हैं, छोटे से चूहे हैं, चूहा है। यहाँ पर इसको हम इसके आ, किसी एक छोटे टिश्यू को लेते हैं और उसके छोटे-छोटे और टुकड़े कर लेते हैं।
उसके बाद जो है उसको डिसेक्ट करके उसके मांस के टुकड़े यानी कि टिश्यू के टुकड़े को एक टेस्ट ट्यूब में लिया जाता है, एक पात्र में लिया जाता है। अब वो टिश्यू है, उसमें से सारे सेल्स को अलग करने हैं। तो इसके लिए हम क्या करते हैं, उसमें एक एंजाइम ऐड करते हैं, है ना। जो एंजाइम होता है प्रोटियोलाइटिक एंजाइम, ज़्यादातर ट्रिप्सिन का उपयोग हम करते हैं। और इससे क्या होते हैं, जो टिश्यू में जो सेल्स हैं वो डिसोसिएट हो जाते हैं, सारे सेल अलग अलग हो जाते हैं। उस टिश्यू से सेल जो है क्या होते हैं, डिसोसिएट हो जाते हैं। इस सेल को वॉश किया जाता है, फिर फ्लास्क या ट्यूब में इसका कल्चर लेते हैं। फ्लास्क में ग्रोथ मीडियम लेते हैं जिसमें essential amino acid, vitamin salt, glucose buffer होता है, है ना। ये सब सारे कुछ न्यूट्रिएंट लेते हैं। बफर जो है पीएच के लिए होता है, एक ऑप्टिमम पीएच के लिए हमको बफर लेना पड़ता है। और सप्लीमेंट के रूप में हम फीटल काफ या न्यूबॉर्न बोवाइन सीरम लेते हैं। इसके अतिरिक्त हमें इसमें एंटीबायोटिक भी डालते हैं ताकि इसमें बैक्टीरिया ग्रोथ ना करे, सिर्फ वायरस ग्रोथ करे। और एंटीबायोटिक का वायरस पर कोई असर नहीं होता। अब हम सेल फ्लास्क की सरफेस पर चिपक जाते हैं। यहाँ पर ग्रोथ कराने के बाद जो है जो सेल्स है वो फ्लास्क की जो है सरफेस पर क्या हो जाते हैं, चिपक जाते हैं और एक लेयर बना लेते हैं, है ना, जिसे हम मोनोलेयर कहते हैं। इस प्रकार ग्रोथ के ग्रोथ मीडिया के ऊपर सेल की एक लेयर बन जाती है, है ना। तो ऐसे ही हम इस खास तरह के फ्लास्क में जो है ऐसे सेल को पहले लेकर उसके ऊपर वायरस का वायरस को कल्टीवेट करते हैं, ठीक है। तो आइए देखते हैं और इसके जो ओरिजिन है, ये जो cell culture है, इसका ओरिजिन, क्रोमोसोमल करेक्टर और नंबर ऑफ जनरेशन के आधार पर हम virology में हम इसे तीन प्रकार के cell culture का उपयोग करते हैं। तीन प्रकार के cell culture हम का हम उपयोग करते हैं। प्राइमरी cell culture जो होता है वो बेसिकली वैक्सीन के लिए भी होता है और इस cell culture में जो है जिस जो सेल उपयोग किए जाते हैं वो ज़्यादा डिवाइड नहीं हो पाते। ज़्यादा से ज़्यादा ये पाँच से दस बार ही डिवाइड हो पाते हैं। इनमें जो सेल हम यूज़ करते हैं प्राइमरी कल्चर में पाँच से दस बार ही ये सेल डिवाइड हो पाते हैं। डिप्लॉइड में जो है तकरीबन 10 से 30 बार ये सेल डिवाइड हो जाते हैं और कंटिन्यूअस सेल लाइन में जो हम सेल लेते हैं cell culture के लिए, उसमें जो सेल होते हैं वो कई बार डिवाइड हो सकते हैं, क्योंकि इसमें हम कैंसरस सेल का उपयोग करते हैं। कैंसर सेल की खासियत बात ये होती है कि वो कभी बहुत जल्दी जल्दी डिवाइड होती है पहली चीज़, और दूसरी चीज़ जो है उसमें बहुत पावर होती है डिवाइड होने की, और इसलिए हम कंटिन्यूअस लाइन सेल लाइन में हम उसका उपयोग करते हैं। तो आइए देखते हैं प्राइमरी cell culture क्या कहता है। Primary cell culture, primary cell culture हाँ, इसमें हम क्या करते हैं, एक ऑर्गन लेते हैं, उसको हम छोटे छोटे टुकड़ों में बांट लेते हैं। उसके बाद हम उसको एंजाइम से ट्रीट करते हैं ताकि उस टिश्यू का, उस ऑर्गन का सारे सेल जो हैं क्या हो जाएँ, अलग अलग हो जाएँ। सारे सेल क्या हो जाएँ, अलग अलग हो जाएँ, है ना। और फिर उसके बाद जो है वो इसका कल्चर में बहुत ही लिमिटेड ग्रोथ होता है। मैंने जैसे कि बताया कि इसमें जो सेल्स जो है फ्लास्क की फ्लास्क की जो लेयर है उसमें जब चिपकेंगे, एक लेयर बनाएँगे, है ना, तो उनका ग्रोथ बहुत लिमिटेड होता है, बहुत ही कम ग्रो करते हैं, बहुत ही कम विभाजित होते हैं, डिवाइड बहुत कम होते हैं। ओके, प्राइमरी cell culture से कुछ ही सीरियल पैसेज का निर्माण होता है। देखिए यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यहाँ पर जो सीरियल पैसेज है जो है एक, दो और तीन का निर्माण किया है। यहाँ पहले स्टेप में बताया गया है कि सेल को सबसे पहले किसी खास ऑर्गन से निकाला गया, लाइक किडनीज, उसके बाद उसके छोटे छोटे टुकड़े, उस टिश्यू के छोटे छोटे टुकड़े करके नंबर दो में हम मिलाए और उसमें ट्रिप्सिन मिला दिए ताकि उसके सेल्स जो है डिसोसिएट हो जाते हैं उस टिश्यू से। फिर उसके बाद हम तीन अलग अलग फ्लास्क लेते हैं और उसमें कल्चर मीडिया लेते हैं, ग्रोथ मीडिया लेते हैं, उसमें वो सारी चीज़ें डालते हैं जो मैंने बताई है, vitamin, salt, glucose, amino acid और एंटीबायोटिक। ठीक है, एंटीबायोटिक डालने के बाद उसके ऊपर हम इस सेल को डालते हैं। ओके, उसके ऊपर इस सेल को डालते हैं तो सेल जो है उस ग्रोथ मीडिया के ऊपर धीरे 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 क्या होती है, ग्रोथ करती है और इस फ्लास्क के सरफेस पर क्या हो जाती है, चिपक जाती है और एक मोनोलेयर का निर्माण करती है। अब यहाँ पर हम एक, एक फ्लास्क बनाया, दो फ्लास्क बनाया, तीन फ्लास्क बनाया। इसका उपयोग हम कितने बार कर सकते हैं? इसका उपयोग सिर्फ हम एक बार ही कर सकते हैं। जैसे कि इसमें हमने वायरस इस, इस फ्लास्क में, इस फ्लास्क में, इस फ्लास्क में, तीनों फ्लास्क में हमने एक एक वायरस, अलग अलग वायरस को क्या किया, इनोकुलेट किया। उसके बाद वो सारे वायरस जो है इस सारे, इसमें जितने भी सेल्स होंगे उसको डिस्ट्रॉय कर देंगे, इसमें से फिर कोई भी सेल नहीं बचेगा, है ना, दोबारा यूज़ के लिए। तो इसलिए आ, ये चीज़ इसमें, यही चीज़ एक जो है इसमें डिसएडवांटेज है। और इसमें एडवांटेज यह है कि पर्याप्त एनिमल ऑर्गन इसमें हम मिला सकते हैं और बड़ी मात्रा में कल्चर कर सकते हैं। परंतु डिसएडवांटेज क्या है कि यह जो है डोनर एनिमल में लेटेंट वायरस ही हमको मिलता है। प्राइमरी कल्चर में मंकी किडनी यहाँ पर लिखा हुआ है, the commonly used is primary culture are monkey kidney, human embryonic kidney, human amniotic and chick embryo cell culture. Primary cell culture are useful for isolation of viruses such as enteroviruses, myxo and paramyxoviruses. They are used for the large scale production of vaccine.
प्राइमरी स्टेज में हम monkey kidney, human embryonic kidney, human amnion, chick embryo cell का उपयोग करते हैं। इसमें एंटेरोवायरसेस, मिक्सो और पैरामिक्सो वायरसेस को आइसोलेट कर सकते हैं तथा इस कल्चर से हम लार्ज स्केल में वैक्सीन भी बना सकते हैं। तो ये इसकी खूबी है प्राइमरी cell culture की। आइए अब देखते हैं दूसरे cell culture की, जिसको कहते हैं डिप्लॉयड cell culture, जिसको कहते हैं डिप्लॉयड cell culture. क्या है डिप्लॉयड cell culture? इस कल्चर में हम एक ही प्रकार के सेल का उपयोग करते हैं। बेसिकली हम अलग-अलग ऑर्गन के सेल का उपयोग नहीं कर सकते, एक ही टाइप के सेल का उपयोग करते हैं, जिससे कल्चर के डेथ होने से पहले हम इसका 30 से 50 बार उपयोग कर सकते हैं। 30 से 50 बार उपयोग कर सकते हैं। इसके अंतर्गत ह्यूमन एम्ब्रायोनिक लंग या किडनी फाइब्रोब्लास्ट की सेल का उपयोग करते हैं। cell culture से हम और कैसे करेंगे, देखिए आप देख सकते हैं यहाँ पर सबसे पहले किसी ऑर्गन को लिया गया, cell collected from the organ, ये फर्स्ट नंबर पे। दूसरा, दूसरे बार में हमने क्या किया, उसको प्राइमरी कल्चर किया, यानी कि उसमें ट्रिप्सिन मिलाए, उसके सेल को डिसोसिएट किया। उसके बाद फिर नंबर थर्ड में क्या हुआ, सबसीक्वेंट पैसेज, उसी से हम एक सबसीक्वेंट पैसेज बनाया, यानी कि इसमें जो सेल ग्रोथ की है उसमें से कुछ सेल को निकाल कर थर्ड नंबर में डाले, ठीक है ना, जिससे हमारा तीसरे नंबर का पैसेज तैयार हो गया। फिर उसके बाद जो है फिर से सेल ग्रोथ करती है और फिर हम उसको चौथे नंबर पे डाल देते हैं। यहाँ पर जो है सेल डिवीजन हमको अच्छा खासा देखने को मिल रहा है, इसलिए इसको डिप्लॉइड cell culture भी कहते हैं। प्राइमरी में ऐसा देखने को नहीं मिला था। यहाँ पर जो हमने आ, फ्लास्क में सेल लिए थे, फ्लास्क में जो सेल लिए थे वो एक बार डिवाइड हुए, दो बार डिवाइड हुए, तीसरे बार डिवाइड नहीं होते वो, है ना, तीसरे बार डिवाइड नहीं होते, फिर अधिक से अधिक फ्लास्क का हम उपयोग भी नहीं कर सकते। तो यहाँ पर क्या करते हैं हम जो है ग्रोथ मीडियम में कल्चर को, कल्चर की मोनोलेयर बनी, फिर उसमें से फिर सेल को निकाल कर दूसरे फ्लास्क में डाले जिसमें पहले से ही ग्रोथ मीडियम है, और फिर उसको फिर से ग्रोथ कराकर फिर तीसरे फ्लास्क में डाले, फिर चौथे फ्लास्क में डाले, और इस तरह से बहुत सारे फ्लास्क में उन सेल्स को ग्रोथ कराकर हम किस में रख लेते हैं, लिक्विड नाइट्रोजन में स्टोर करके रख लेते हैं, ताकि बाद में हमको उपयोग लाना पड़े। फिर उसमें से अलग-अलग जो है उस फ्लास्क को निकाल कर हम उपयोग करते हैं। इस तरह से हम बहुत सारे फ्लास्क का इसमें उपयोग कर सकते हैं, बहुत सारे सेल्स हमको, सेल्स के फ्लास्क हमको मिलते हैं। cell culture में हम प्राइमरी cell culture, culture से बने हुए 10 से 8 पैसेज को लिक्विड नाइट्रोजन में स्टोर करके रखते हैं। जब डिप्लॉइड सेल मरने लगते हैं तब लिक्विड नाइट्रोजन में रखे नए पैसेज का उपयोग किया जाता है। इस प्रकार एक ही स्रोत से प्राप्त सेल को कल्चर के रूप में कई सालों तक उपयोग किया जा सकता है। इसका उपयोग सेलेक्टिव आइसोलेशन के लिए किया जाता है, जिसमें हर्पिस सिम्प्लेक्स, साइटोमेगालो वायरस, Varicella zest varicella zest zoster and rhino virus को हम आइसोलेट कर सकते हैं इस मेथड के ज़रिए से। ये लिखा हुआ है यहाँ पे। ये था अपना डिप्लॉयड cell culture. उसके बाद देखते हैं तीसरे प्रकार का जो cell culture है वो है कंटिन्यूअस cell culture. इसमें लिमिट नहीं रहती। हमने जो सबसे पहले मांस का टुकड़ा लिया, उसको ट्रिप्सिन डालकर डिसोसिएट किया। अब यहाँ पर जो सेल उपयोग की जाती है वो कैंसरस सेल होती है। अब कैंसरस सेल जो है कहना चाहिए एक तरह की अमर कोशिका होती है, है ना, वो लगातार कई बार जो है डिवाइड हो जाती है। तो उससे हम कितने ही फ्लास्क में कई बार जो है कई प्रकार के वायरस को आइसोलेट करने के लिए कई फ्लास्क तैयार कर सकते हैं उसमें हम। जैसे एक में हमने डिसोसिएट किया ट्रिप्सिन की सहायता से, उसके बाद जो है फिर ग्रोथ की हुई कोशिका को दूसरे में डाला, तीसरे में डाला, चौथे में डाला, पांचवें में डाला। फिर जैसे जैसे हमको ज़रूरत पड़ते जाती है हम उस सेल को ग्रोथ कराते जाते हैं और जो है किस में रखते जाते हैं, लिक्विड नाइट्रोजन में रखते जाते हैं और यूज़ करते जाते हैं उसका। तो ये जो कंटिन्यूस सेल लाइनिंग है, कंटिन्यूस cell culture या कंटिन्यूस सेल लाइन है, इसके अंतर्गत यूज़ किए जाने वाले सेल जो है मैलिग्नेंट करेक्टर के होते हैं, यानी कि कैंसरस सेल होते हैं, ठीक है, जो कि कैंसर पोर्शन से निकाले जाते हैं, कैंसर ऑर्गन से निकाले जाते हैं, है ना। आ, तथा इसमें क्रोमोसोम भी अलग होते हैं। इन सेल के जो क्रोमोसोम होते हैं वो बिल्कुल डिफरेंट होते हैं। इन सेल में, इन सेल को हम जो है हेटे, हेटेरोप्लाइड कहते हैं। इस कल्चर में हेला यानी कि human cervical cancer, H E P two यानी कि human epithelium, B H K two one यानी कि baby hamster kidney, R K thirteen यानी कि रेबिट किडनी और वीरो यानी कि अफ्रीकन ग्रीन मंकी किडनी का भी उपयोग करते हैं ज़्यादातर इसमें cell culture बनाने के लिए। यहाँ पर हेला, E P, H E P two और वीरो यानी कि वी ई आर ओ का यूज़ जो है पोलियो वायरस और कॉक्सेकी वायरस, एडेनो वायरस और हर्पिस वायरस के कल्टीवेशन के लिए करते हैं। और आर के थर्टीन और बी एच के टू वन का उपयोग जो है रुबेला वायरस के आइसोलेशन के लिए किया जाता है। इसका यूज़ वैक्सीन के लिए नहीं कर सकते हैं क्योंकि ये कैंसरस सेल से बनी रहती है, कैंसरस सेल से जो है कल्टीवेट किए जाते हैं वायरस इसमें, और तो हम इसका वैक्सीन नहीं बना सकते क्योंकि ये सेफ नहीं रहता है। It is all about the cell culture. फिर से हम इसको रिव्यू कर लेते हैं एक बार। जो मैंने बताया कि सबसे पहले इसके प्रिंसिपल को देखें तो तीन प्रकार के इनो कल्टीवेशन मेथड होते हैं, animal inoculation, जिसमें मैंने बताया कि सबसे पहले जो है ह्यूमन ही एक तरह का वॉलंटियर हुआ करता था, जिसमें वायरस को इनोकुलेट कर करके उसकी सारी अध्ययन करते थे कि इस तरह की बीमारी उत्पन्न करता है वगैरह वगैरह। उसके बाद बाद में जानवरों का उपयोग किया जाना, जाने लगा और विभिन्न प्रकार के वायरस के आधार पर हम जो है उसको अलग अलग तरीके से जानवर में इनोकुलेट करते थे, किसी को एससी के रूप में, किसी को आईडी के रूप में और वगैरह वगैरह। दूसरा जो स्टेप है, दूसरा जो टाइप है वो है एम्ब्रायोनेटेड एग में। तो इसका मैंने आप लोग को वीडियो दे ही दिया है। उसके बाद cell culture के माने बारे में बताया तो cell culture एक ऐसी टेक्निक होती है जिसमें हम वायरस को ग्रोथ कराते हैं, क्योंकि वायरस को सेल, होस्ट सेल की ज़रूरत पड़ती है। उसमें हम क्या करते हैं, टिश्यू का टुकड़ा किसी एनिमल से लेते हैं, उस टिश्यू के टुकड़े से सारे सेल्स को अलग अलग करते हैं by the help of proteolytic enzyme like trypsin, और उसके बाद उसको हम एक ग्रोथ मीडियम में उस सेल को क्या करते हैं, इनोकुलेट करते हैं, और वो सेल जो है धीरे धीरे ग्रोथ करके एक लेयर के रूप में ग्रोथ मीडियम के ऊपर जम जाती है। फिर उसका उपयोग हम जो है उसमें हम इनोकुलेट कर सकते हैं फिर वायरस को। प्राइमरी सेल में क्या हो रहा था, प्राइमरी cell culture में क्या हो रहा था कि वो सेम वही प्रोसीजर है, टिश्यू लिए, टिश्यू को ट्रिप्सिन के साथ मिलाए, उससे सेल को अलग किए, लेकिन उसमें जो पैसेज जो बन रहे थे उसमें जो आगे जो कंटेनर हमारे पास तैयार हो रहे थे अलग-अलग प्रकार के वायरस को और ज़्यादा वायरस को करने के लिए, तो उसमें जो है इस ये जो सेल यूज़ करते हैं इसमें हम जो है ये जो सेल है ज़्यादा डिवाइड नहीं होती है, तो इससे हम जो है कम से कम पैसेज का निर्माण कर सकते हैं, तो बहुत ही कम पैसेज का निर्माण होता है इसमें। दूसरी जो तरीका था डिप्लॉयड cell culture में, उसमें हम क्या कर रहे थे, उसमें हम ऐसे सेल का इस्तेमाल कर रहे थे तो जो बहुत थोड़ी बहुत ज़्यादा क्या होती है, रिप्लिकेट हो सकती है कुछ हद तक, तो उसको और उसको जो है लिक्विड नाइट्रोजन में हम क्या कर रहे थे, स्टोर करके रख रहे थे, उसमें बहुत सारे पैसेज का निर्माण हो रहा था। उसके बाद हमने तीसरे टाइप में कंटिन्यूअस cell culture में देखा कि इसमें जो है ज़्यादातर जो है कैंसरस सेल का उपयोग किया जाता है। उसके एग्जाम्पल यहाँ पर बगल में लिखे हुए हैं। कैंसरस सेल से हमको क्या रहता है कि पूरी लाइफ टाइम जितने भी जब भी हम लेबोरेटरी में वायरस को कल्टीवेट करते हैं या उसका कल्चर कर, करते हैं तो हमको पूरे के पूरे लाइफ टाइम में हमको क्या पैसेज प्राप्त हो जाते हैं, पैसेज मिलते रहते हैं। और क्योंकि वो सेल्स जो है लगातार डिवाइड होती है, कैंसरस सेल जो है लगातार डिवाइड होती है। कैंसर का मतलब आप सभी जानते हैं, abnormal growth of cells in number is called cancer. तो कैंसरस सेल जो है लगातार डिवाइड होकर हमको प्रोवाइड कराती है लंबे समय तक जो है वायरस को कल्टीवेट करने के लिए ये पैसेजेस या ये आ, कहना चाहिए कल्चर, जिस प्रकार से कल्चर में हम पेट्री डिश का इस्तेमाल करते हैं वैसे इसमें फ्लास्क का उपयोग करते हैं। तो ये फ्लास्क हमको प्रोवाइड बहुत ज़्यादा प्रोवाइड कर, कर सकते हैं, इसमें वो प्रोवाइड कराता है हमको। और लेकिन बशर्ते कि हम उस फ्लास्क को किस में रखें, लिक्विड नाइट्रोजन में हमको उसको रखना पड़ता है सेव करके, फिर उसको निकाल कर लिक्विड नाइट्रोजन से निकाल कर हम उसको यूज़ कर सकते हैं।
It is all about the basic principle of cell culture. Thank you.